हेलो दोस्तों, आपने देखा होगा वीडियो में कि जो स्विफ्ट डिज़ायर के injector हैं उसके स्टड खोलने के बाद भी injector हेड में जाम रहे, निकले नहीं बाहर। वो इतने टाइट होते हैं कि इसको रिमूव करना बहुत ही मुश्किल होता है। तो दोस्तों इसको आसानी से कैसे निकालें हम, तो इस वीडियो में देखना कि इसको injector को रिमूव कैसे करेंगे। दोस्तों आज ये प्रॉब्लम आम ही है कि स्विफ्ट डिज़ायर कुछ गाड़ियों में जो injector की प्रॉब्लम है जाम होने की, वो आम है। तो हम जैसे ही इसको धक्के से निकालते हैं, बॉडी टूटने का ख़तरा या टैप्ट कवर टूटने का ख़तरा रहता है। तो हम इसको बिल्कुल आसान तरीके से कैसे निकाल सकते हैं, वो भी बिल्कुल पाँच दस मिनट के अंदर अंदर और बिना कुछ टूटे, बिल्कुल ओके आसान तरीके से कैसे निकाल सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट करें। जो इस चैनल पर नए हैं वो चैनल को subscribe करें ताकि जो वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों इसको रिमूव करने के लिए हमारे पास एक हाइड्रोलिक पुलर है, तो वो लगाएंगे हम इसको, और ये बिल्कुल आसानी से बिना कुछ टूटे injector जो है बिल्कुल आराम से बाहर आएंगे। तो जो दोस्तों लगाना कैसे है पुलर, जो हाइड्रोलिक पुलर है इसमें लगाना कैसे है वो बताते हैं आपको। पहले आपने इसकी कॉमन रेल खोल लेनी है, और इसलिए कि इसके जो फाउंडेशन है वो वहाँ पे टैप्ट कवर पे लगता है फाउंडेशन इसका, तो उसको लगाने के लिए हमने इसकी कॉमन रेल खोलनी है। और दोस्तों इसके जो मैग्नेट असेंबली इंजेक्टरों की, ये इकट्ठे दोनों दो दो एक injector इकट्ठे होते हैं, तो हमने इसकी मैग्नेट असेंबली खोल लेनी है। और दोस्तों खोलते समय ध्यान रखें कि आप जैसे ही इसकी मैग्नेट असेंबली खोल रहे हो उसको अलग ट्रे में रखें किसी में भी, ताकि जो जिसका injector और जिसकी मैग्नेट असेंबली है वो दोबारा वैसे ही फिट हो सके, आपको injector फिट करने में कोई प्रॉब्लम ना आए उसकी टेस्टिंग वगैरह में। और दोस्तों ये जो हाइड्रोलिक पुलर है हर गाड़ी में लग जाता है, मारुति की, Safari, Tata, i twenty, Polo, जो भी गाड़ी हो आप उसमें लगा सकते हो। तो दोस्तों हमने इसकी मैग्नेट असेंबली खोली है एक नंबर की और उसको ट्रे में अलग रखा है, ताकि जब हम इस injector को रिमूव करने के बाद असेंबल करेंगे तो जिसकी मैग्नेट असेंबली है उस injector में फिट हो और जिसकी रीडिंग वगैरह रीडिंग में कोई प्रॉब्लम ना आए और रीडिंग बिल्कुल एक्यूरेट रहे। ऐसे हमने दूसरा injector जो है उसको भी मैग्नेट असेंबली लूज करके निकाल लेनी है और उसको भी हम अलग रखेंगे दो नंबर में, ताकि दोनों injector रिमूव होने के बाद जब इसमें असेंबल करेंगे तो जिसका सामान है जिसका पार्ट है उसी में फिट हो सके।
तो दोस्तों हमने इसकी मैग्नेट असेंबली तो खोल ली है, आर्मेचर फैन वगैरह खोल लिया, हमने इसके जो आर्मेचर हैं उनको भी खोल लेना है ताकि जो हमारा हाइड्रोलिक पुलर है वहाँ पे फिट हो सके आर्मेचर की जगह। तो हमने इसके दोनों आर्मेचर को खोल लेना है जैसे वीडियो में दिखाया गया है। और खोलते समय दोस्तों ध्यान रहे इसके अंदर जो बिल्कुल ब्रेक पार्ट होते हैं वॉल वगैरह, उसका ध्यान रखें कि वो गिर ना जाए। अगर वो गिर गया तो थोड़ी आपको प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि वो बहुत मुश्किल से मिलते हैं पार्ट। तो दोस्तों एक खोलते समय ध्यान रखें। हमने दोनों इंजेक्टरों इकट्ठे इसके जो मैग्नेट असेंबली है वो खोले है, दोनों आर्मेचर खोल लिए है। और दोस्तों हम इसके बीच अब जो हमारा पुलर है वो फिट करेंगे और इंजेक्टर को रिमूव करेंगे हेड से, क्योंकि इंजेक्टर बहुत जाम थे। आपने देखा होगा स्टार्टिंग में कि हमने गाड़ी स्टार्ट रखी और जैसे स्टड थे उसको भी लूज़ कर दिया, फिर भी इंजेक्टर बाहर नहीं आ रहे थे। तो दोस्तों हमने मैग्नेट असेंबली की जगह ये लगा देना है जो इसके अडॉप्टर हैं पुलर के, ये अंदर टाइट होएंगे, जहाँ पे हमारा आर्मेचर टाइट होता है वहाँ पे टाइट हो जाएंगे। इसको अच्छे तरीके से टाइट कर लेना है ताकि जो इसको रिमूव करते समय कोई दिक्कत ना आए। लूज रहने से इसकी चूड़ियाँ जो बाहर आ सकती है, अंदर के टाइट हो गए, बाहर है जो उसको भी हमने डबल इसको सपोर्ट कर देना है ताकि जो इंजेक्टर जितना भी जाम हो अंदर से सपोर्ट होगी, अंदर भी सपोर्ट है इसकी और बाहर भी डबल सपोर्ट हो गया। जो इंजेक्टर है बिल्कुल आराम से बाहर आएगा। ये लगाने के बाद हमने इसका जो फाउंडेशन है उसको लगाना है। उसको लगाना कहाँ पे है, जो टैप्ट कवर में इसके दस नंबर के स्क्रू होते हैं उसके ऊपर फिट कर लेना है हमने इस फाउंडेशन को। तो दोनों फाउंडेशन हमने लगा दिए इसके स्टड के ऊपर ही, जो टैप्ट कवर पे स्टड है, टैप्ट कवर के स्टड पे लगा के इसको हमने रख देना है और टाइट कर देना है सतारह अठारह नंबर से, ताकि जो ये हिले ना। उसके बाद दोस्तों हमने क्या करना है, चारों नट को हमने टाइट कर लिया, देखो जैसे वीडियो में दिखाया गया। और अब इसका जो इंजेक्टर है इसमें अडाप्टर लगेगा एक चूड़ी वाला, जैसे वीडियो में दिखाया है, ये टाइट करना है ऐसे। ये हमने लगा दिया, ये हमने ऊपर कैप लगाया एक, और इसकी प्लेट है इसको सेंटर में रखना है, इंजेक्टर के सेंटर में, जैसे वीडियो में दिखाया गया तो वैसे आपने सेंटर में रखना है इसको। और इसका हाइड्रोलिक पुलर है ये, जो इंजेक्टर को पुश करेगा ऊपर की तरफ, रिमूव करेगा। तो हमने इसमें लगा के इसका एक बोल्ट होता है लंबा, उसको लगा देना है। और जो हमने नीचे कैप लगाया है जैसे वीडियो में दिखाया है, ऐसे लगा देना हमने, ताकि जैसे ही हम हाइड्रोलिक पुलर को जैक करेंगे ये ऊपर रिमूव होएगा, इंजेक्टर ऊपर की तरफ आएगा। और उसको हमने चीक नट कर देना है ताकि जो जैसे ही प्रेशर बनेगा तो हमारा इंजेक्टर जो है ऊपर की तरफ आता रहे।
तो ये हमारा हाइड्रोलिक जैक है, इसका ये बाल बंद कर देना, टाइट कर देना हमने, और जैक को पंप करना है हमने, जैसे वीडियो में दिखाया गया है ऐसे पंप करना है आराम से। और आप देखो कि जो हमारा injector है बिल्कुल आराम से बाहर आएगा, ये चीज़ ऊपर आएगी इसकी, देखना। और injector भी जो हमारा ऊपर की तरफ आ जाएगा बिल्कुल आराम से। ये देखिए बिल्कुल आराम से आ रहा है हमारा injector. इससे आपकी ना कोई बॉडी ख़राब होएगी और ना कोई टैप कवर वगैरह टूटेगा, बिल्कुल आराम से बाहर आ रहा है injector. तो ये injector हमारा बाहर आ गया। ऐसे ही हम इसको अब लूज कर लेंगे, इसको लूज कर रहे हैं, जैक को लूज किया, और ऐसे ही हम दूसरे जो हमारा दूसरा injector है उसमें लगा लेंगे। ये प्लेट उठा के उसका सेंटर किया और ये कैप जो नीचे का हमने दूसरे में लगाना है, इधर लगाएंगे अब ये जहाँ पे फिंगर से दिखाया गया है। तो हमने ये दूसरे में लगाया, ऊपर प्लेट रखी इसकी सेंटर प्लेट, और उस ऊपर हम जैक लगा के इसका जो वोल्ट है वो लगा देंगे जैसे वीडियो में दिखाया गया। और दोबारा इसको पंप को टाइट करके पुश करेंगे, पंप करेंगे। इसको हमने टाइट कर दिया बाल को और दोबारा इसको पंप लगाएंगे। आप देखोगे दूसरा injector बिल्कुल आराम से बाहर आ रहा है। देखो दोस्तों बिल्कुल आराम से। तो हमारे ऐसे ही दोनों injector जो है रिमूव हो जाएंगे। देखो बिल्कुल आराम से बाहर आ रहा है injector हमारा। देखो ये हाइड्रोलिक पुलर है हमारा, इससे आप बिल्कुल आराम से आसान तरीके से injector को बाहर निकाल सकते हो। अगर दोस्तों आपने कुछ जानकारी लेनी हो और कुछ पूछना हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे हमने मोबाइल नंबर दे रखा है, आप वहाँ पे मैसेज करके पूछ सकते हो। और हमारा एक व्हाट्सएप ग्रुप है, अगर आपने आप उसको ज्वाइन करना हो तो आप हमें नीचे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो, तो हम आपको ज्वाइन कर लेंगे ग्रुप में। और आपने अगर ये पुलर मंगवाना हो तो लिंक नीचे दे रखा है, आप वहाँ से मंगवा सकते हो। ये पुलर हर गाड़ी में लग सकता है, डिज़ायर है, मारुति, मारुति कोई भी गाड़ी है, डिज़ायर है, स्विफ्ट आई ट्वेंटी कोई भी गाड़ी है उसमें लग सकता है ये। देखो दोस्तों बिल्कुल आराम तरीके, आराम से आसान तरीके से injector हमारे बाहर आ गए। ऐसे ही हमने दोनों injector को जो रहेगी उसको भी निकाल दिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को subscribe करें।